रोल है, ऑफ से ऑन जाने में आपकी मर्जी है।
अगर टी की पावर नेगेटिव है और
Need of any calculation. Gate RF current
I naught R1 plus j X1 cross.
Equal करना है। तो कितने लोग बोलेंगे सर यहाँ पर हम फार्मूला लगाएंगे, फार्मूला लगा देंगे बेटा क्या लगाओगे?
रोल है, ऑफ से ऑन जाने में आपकी मर्जी है।
अगर टी की पावर नेगेटिव है और
need of any calculation. Gate RF current
I naught R1 plus j X1 cross.
Equal करना है। तो कितने लोग बोलेंगे सर यहाँ पर हम फार्मूला लगाएंगे, फार्मूला लगा देंगे बेटा क्या लगाओगे?
Hello everyone, welcome to Unacademy, India's largest e-learning platform. So welcome back to the Laksh batch. Laksh batch में जो EMT का हमारा सेशन चल रहा था, ठीक है, वो वापस से हम लोग कंटिन्यू यहाँ पे कर रहे हैं। Even though strength is not so good, but still we are continuing the session at least for this chapter transmission line. ठीक है, तो transmission line में हम कंटिन्यू करते हैं, देखते हैं कि इसके एंड तक कितने स्टूडेंट्स आते हैं हमारे पास। तो जैसा कि हम लोग जानते हैं कि जैसा प्लेन वेव प्रोपोगेशन में हम लोग थ्योरी पढ़ते गए और हम लोग साडिकू के क्वेश्चन सॉल्व करते गए, उसी तरह से Transmission Line में भी हम लोग थ्योरी पढ़ते जाएंगे जो रिक्वायर्ड है for the GATE point of view, और उसके बाद फिर हम लोग क्वेश्चन सॉल्व करते जाएंगे साडिकू के और रिलेटेड सम गेट क्वेश्चन जो हमको पूछे जा सकते हैं। ठीक है, तो ये हमारा स्ट्रेटजी था, ये हमारा अप्रोच था इस चैप्टर को लर्न करने का। गेट के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस मैं नहीं करवा रहा हूँ because वो सारे क्वेश्चन जो है वो आपको अनअकैडमी प्लस में देखने को मिलेंगे, उसके detail analysis etcetera everything you will get in the Unacademy plus. यहाँ पे आपको मैं क्वेश्चंस कराऊंगा, but the question will be entirely different from the GATE, that is advantageous for you, क्योंकि अगर आप अदर देन गेट करते हो तो गेट के क्वेश्चंस आपको इजीली यूट्यूब में भी मिल जाएंगे, कोई भी बुक को आप फॉलो कर सकते हो अगर आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व करने हैं तो। ठीक है, तो चलो स्टार्ट करते हैं हम लोग अपना सेशन। ठीक है, तो मैक्सिमम लोग यहाँ पे कनेक्ट हो गए हैं, एक बार फटाफट शेयर भी कर देंगे वीडियो को। ठीक है, तो वीडियो को शेयर जरूर कर देना। <coughs> Okay, so the transmission line, and today we are going to learn about the equivalent circuit and the transmission line equation, कि कैसे ये equivalent circuit आता है और कैसे हम लोग transmission line का equation लिख सकते हैं। So before starting the session, let me introduce myself. This is Saket Verma and I have done MTech from IIT Guwahati and cracked PSU exams like Airport Authority of India, DRDO and Bharat Electronics Limited. I am having more than 10 year experience in the field of GATE and ESE, and I have mentored more than 25,000 in this 10 years. And the subject I take is communication system, EMFT and advanced communication system. अब यहाँ पे अगर हम लोग ये दोनों सब्जेक्ट के वेटेज की बात करें, क्योंकि मैं यहाँ पे मान के चल रहा हूँ कि सारे स्टूडेंट जो यहाँ पे देख रहे हैं वो इलेक्ट्रॉनिक्स के स्टूडेंट हैं, क्योंकि Transmission Line चैप्टर जो है वो इलेक्ट्रॉनिक्स को मेनली है। तो अगर EC की मैं बात कर रहा हूँ तो EC में गेट में इन दोनों सब्जेक्ट का जो वेटेज होता है वो 20 से 25 मार्क्स के अराउंड का है।
ठीक है। और लास्ट 2 साल में देखोगे तो आपको समझ में आएगा कि इसका वेटेज बढ़ रहा है। तो अगर आप ये दोनों सब्जेक्ट में अपने मार्क्स 100% अचीव करना चाहते हो तो आप मेरे साथ जुड़ जाओ किसमें, अनअकैडमी प्लस में। अनअकैडमी प्लस में जुड़ने से आपको एडवांटेज ये होगा कि आपको मोर देन 500 क्वेश्चंस लाइव में करवाऊंगा क्लास में, और डिटेल थ्योरी होगा, डिटेल एनालिसिस होगा, ऑल प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस होंगे, ESE के क्वेश्चंस होंगे, तो बहुत सारे क्वेश्चंस हम लोग वहाँ पे करेंगे। और साथ ही साथ वहाँ पे हमको सिलेबस कंप्लीट की गारंटी है। जैसे कि अभी आप देख रहे हो कि प्लेन वेव प्रोपोगेशन ऑलमोस्ट 1 महीना हो गया, अभी तक एंड नहीं हुआ है। वैसे ही Transmission Line भी अभी 1 महीना चलेगा। तो ऐसे ही करके आपको टाइम लगेगा, यूट्यूब में कोर्स कंप्लीट होगा बट टाइम लगेगा। एडवांटेज आपके पास प्लस में है कि आपको 1-to-1 interaction करने मिलेगा, आप अपनी प्रॉब्लम को डिस्कस कर सकते हो, डाउट क्लियर कर सकते हो, टेस्ट दे सकते हो, ठीक है। अनअकैडमी में आपको टेस्ट मिलेगा, फिर आपके पास लाइव क्लासेस मिलेंगी, क्रैश कोर्सेस मिलेंगे, तो बहुत सारी चीज़ें जो आपको मिलती है वो अनअकैडमी प्लस पे मिलती है, और इसलिए आप इस पर जुड़ सकते हो यूजिंग the code Saket 10, ठीक है। तो ये देखो, ये सारी चीज़ें आपको अनअकैडमी प्लस में मिलेगी। ऑन टाइम क्लासेस मिलेगा, daily assignment, weekly quiz, test series, question bank, 2 subject at a time, doubt clearing session, interactive session, live leader board, personal guidance. तो ये बहुत सारे चीज़ें मिलती है और एक सिंगल सब्सक्रिप्शन में आप मल्टीपल ब्रांचेस को एक्सेस कर सकते हो। जैसा कि आप जानते हो कि गेट में हम एक से ज़्यादा ब्रांच में अपीयर हो सकते हैं, तो आप अगर इलेक्ट्रॉनिक्स के स्टूडेंट हो, आप इंस्ट्रूमेंटेशन से अपीयर हो सकते हो। तो इंस्ट्रूमेंटेशन के सब्जेक्ट को लर्न करने के लिए एक सिंगल सब्सक्रिप्शन में आपको उसका भी एक्सेस मिलेगा, जिससे आप आराम से इंस्ट्रूमेंटेशन से भी गेट अपना दे सकते हो, ठीक है। सो ये लाइव क्लासेस मिल गई, crash course, weekly test, doubt solving, rank improvement batch, everything you will get in English and Hindi both, है ना। और अगर आप आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन में जाते हो, personal coach, study material extra मिल जाएगा। Apart from this plus subscription ये चीजें आपको एक्स्ट्रा मिलेंगी, ठीक है। और study planning session, study booster session और पर्सनलाइज्ड टेस्ट एनालिसिस भी आपको मिलता है, ठीक है। अब देखो एडवांटेज क्या है कि अगर आप मान लो कोड यूज करते हो साकेत 10, तो आपको 10% का डिस्काउंट मिलता है, किसमें, 1.5 में, 2 ईयर में, 1 ईयर में। अब मान लो कि आपको 10% से ज़्यादा चाहिए तो आप यूज़ कर सकते हो अनअकैडमी कॉम्बैट को। अनअकैडमी कॉम्बैट में आपके पास बहुत सारे स्कॉलरशिप मिलते हैं। अब उस कॉम्बैट में एनरोल होने के लिए भी आपको यही कोड यूज़ करना है, ताकि जब आप वहाँ पे जाओगे तो आपको मेरा मेंटरशिप मिलेगा। आप सब्सक्रिप्शन किसी भी तरीके से लो, ज़्यादा डिस्काउंट में लो, कम डिस्काउंट में लो, लेकिन अगर आपको मेरा गाइडेंस चाहिए तो आपको कोड यही यूज़ करना है। कॉम्बैट देने के लिए भी आपको यही कोड यूज़ करना है, ठीक है। तो ये आपके आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन है 1 ईयर और 2 ईयर बैच। देखो ये 14 अप्रैल से बैच स्टार्ट हो गया है और इस बैच में मैं लेने वाला हूँ क्या, EMT और कम्युनिकेशन। तो EMT और कम्युनिकेशन मैं एक कोर्स लेके आ रहा हूँ इस बैच के अंदर, तो आप जल्दी ज्वाइन कर सकते हो। EMT और कम्युनिकेशन के लिए कोड आपको कौन सा यूज करना है, साकेत 10, ठीक है, ये देखो अनअकैडमी कॉम्बैट, 3 कॉम्बैट हो चुके हैं अभी तक और बहुत सारे लोगों ने इसमें पार्टिसिपेट किया है। लास्ट कॉम्बैट है संडे को और इस कॉम्बैट में एनरोल करने के लिए आप यूज कर सकते हो कोड साकेत 10। इस कोड के साथ अगर आप जाओगे तो मिनिमम 10% डिस्काउंट तो मिलेगा ही और एक्स्ट्रा डिस्काउंट आपको मिल सकता है स्कॉलरशिप के थ्रू। स्कॉलरशिप के थ्रू जब जाओगे तो अगर आप अंडर 100 रैंक आते हो तो आपको वहां पे एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल सकता है। ठीक है, तो एनरोल करने के लिए आपको कोड कौन सा यूज करना है, साकेत 10। ठीक है, hello Akash, good evening, good evening Zenitsu, captain Prince. So चलो अब मैक्सिमम लोग आ चुके हैं, हम लोग स्टार्ट करते हैं हमारा सेशन। ठीक है, तो हमारा जो आज का टॉपिक है, ठीक है, तो न्यू चैप्टर हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं, transmission line. Transmission line basically एक टू कंडक्टिंग सिस्टम होता है which provides medium for the energy और पावर ट्रांसमिशन। ठीक है, इसके बारे में मैं लिख देता हूं। It is a two conducting system which provides medium for transmission of energy or power, energy और power। ठीक है, तो अगर आपको किसी भी एनर्जी या पावर को ट्रांसमिट करना है from one place to another, from source to destination, you can use the transmission line, but the transmission line is a two conducting system. Two conducting system से मतलब यह है कि हमारे पास दो कंडक्टर होना ही चाहिए। अगर हम transmission line फॉर्म करना चाहते हैं तो हमारे पास टू कंडक्टिंग सिस्टम होना चाहिए and throughout that medium जो आपका transmission line क्रिएट करेगा उस मीडियम के थ्रू आपका वेव जो है वो प्रोपोगेट करेगा। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल अगर मान लो कि हमारे पास इस तरीके से एक कंडक्टर है, ठीक है, ये एक कंडक्टर है और यहाँ पे हमारे पास दूसरा कंडक्टर है, ठीक है। टू कंडक्टिंग सिस्टम मैं बोल रहा हूँ, तो ये दो कंडक्टर है मान लो। इन दोनों कंडक्टर के बीच में अगर आप सोर्स कनेक्ट करते हो, ठीक है, इस तरीके से मान लो कि आपने सोर्स कनेक्ट किया, तो जैसे ही आप इसके बीच में सोर्स कनेक्ट करोगे दो कंडक्टिंग सिस्टम के बीच में, तो जो वेव है वो प्रोपोगेट होगा along the length of the conductor, along the length of the conductor from source to, ये सोर्स एंड है और यहाँ कहीं पे डेस्टिनेशन होगा, ठीक है, यहाँ से कहीं पे आपका आगे डेस्टिनेशन होगा। तो अगर आप दो कंडक्टर के बीच में कोई सोर्स कनेक्ट करते हो, ठीक है, तो ये आपका जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है it will travel along the length of the transmission line, ठीक है, it will travel along the length of the transmission line. तो जितना भी इसका लेंथ होगा ये transmission line का, उस लेंथ के अलोंग ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव जो है वो ट्रेवल करेगा, जो कि यहाँ पे वोल्टेज या करंट वेव कहलाता है, ठीक है। ये दो कंडक्टिंग सिस्टम है। इसी तरह से आप और एक कंडक्टिंग सिस्टम फॉर्म कर सकते हो। ये मान लेते हैं कि एक कोएक्सियल transmission line है, इसका इनर कंडक्टर का रेडियस ए है और ये आउटर कंडक्टर का रेडियस है बी, ठीक है। ये इनर और आउटर कंडक्टर के रेडियस है, है ना। अब ये एक कंडक्टर है यहाँ पे और ये एक दूसरा कंडक्टर है, तो इन दोनों कंडक्टर के बीच में अगर मान लो आप कोई सोर्स कनेक्ट कर दिए इस तरह से, ये आपने एक सोर्स कनेक्ट कर दिया, इसको हमने ग्राउंड कर दिया समझ लो, और एक कंडक्टर आपका यहाँ पे है, इनर कंडक्टर, ये इनर कंडक्टर है, ये आउटर कंडक्टर है। इन दोनों के बीच में अगर आप कोई सोर्स कनेक्ट कर दिए तो जो वोल्टेज या करंट वेव है, अगेन ये along the length of the transmission line, along the length of the conductor, ये ऐसा जो लेंथ है कंडक्टर का, इस लेंथ के अलोंग ये ट्रेवल करेगा, ठीक है। ये जो दोनों के बीच में जो गैप बना है, है ना, एक आपका हॉलो कंडक्टर है, ठीक है, और एक आपका ये इनर कंडक्टर हो जाएगा और ये आउटर कंडक्टर है, तो इस लेंथ के अलोंग आपका वेव जो है वो ट्रेवल करेगा, ठीक है। मतलब ये इस तरीके से ये इनर कंडक्टर आउटर कंडक्टर के बीच में ये जो वेव है वो ट्रेवल करेगा between the inner conductor and outer conductor, ठीक है। तो हमारे पास बहुत सारे डिफरेंट टाइप के कोएक्सियल केबल, जैसे coaxial transmission line, parallel wire transmission line या टू वायर transmission line या माइक्रो स्ट्रिप transmission line, तो बहुत सारे डिफरेंट टाइप के transmission line हो सकते हैं। बट सभी transmission line का एक वे में कंक्लूजन ये है, एक सिंगल लाइन में, कि कोई भी transmission line हो उस transmission line में दो कंडक्टर होने चाहिए, वो मस्ट कंडीशन है, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे ये टू पैरेलल वायर है, तो ये एक कंडक्टर है, ये कंडक्टर है, दोनों पैरेलल वायर एक दूसरे के बीच में इनके बीच में कुछ सर्टेन गैप है, गैप होना जरूरी है, दोनों के बीच में एक सर्टेन गैप होना चाहिए और जिसके अलोंग जो वेव है वो ट्रैवल करता है, ठीक है। ये दो कंडक्टर है, इन दो कंडक्टर के बीच में एक सर्टेन गैप है, उनके बीच में अगर आप सप्लाई लगाओगे then the wave will travel along the length of the transmission line. Similarly यहाँ पे भी आपने देखा कि ये एक इनर कंडक्टर है, ये आउटर कंडक्टर है, इन दोनों के बीच में आपने सोर्स कनेक्ट किया तो the wave is travelling along the length of the transmission line. ये देख रहे हो आप, ये वेव ट्रेवल कर रहा है, तो ये कहाँ पे ट्रेवल कर रहा है, जो दोनों कंडक्टर के बीच में जो स्पेस है, इनर कंडक्टर और आउटर कंडक्टर के बीच में जो स्पेस है, उस स्पेस में वोल्टेज या current wave along the length of the transmission line travel कर रहा है। तो ऐसे बहुत सारे डिफरेंट टाइप के हमारे पास transmission line हो सकते हैं, जैसे माइक्रो स्ट्रिप लाइन भी हो गया, ठीक है, टू वायर तो बता ही दिया, ये कोएक्सियल transmission line ये हो गया। तो ऐसे बहुत सारे डिफरेंट transmission line हो सकते हैं, लेकिन हम लोगों को अल्टीमेटली transmission line का सिग्निफिकेंस ये समझना है कि transmission line means two conducting wire separated by some distance and we will apply some voltage or supply between the two conductors, then the voltage and the current will travel along the length of the conductor। ठीक है, ये आपका सिंपल वे में मीनिंग है। Transmission line बोलने का मतलब यही होगा कि हमारे पास दो कंडक्टर होने चाहिए, दोनों कंडक्टर के बीच में एक सर्टेन गैप होना चाहिए, उनके बीच में हम सप्लाई लगाएंगे तो जो वोल्टेज या करंट वेव जनरेट होगा वो करंट या voltage wave along the length of the transmission line travel करेगा। बस इतना ही आपको समझना है। डबल ई के लिए transmission line इंपॉर्टेंट नहीं है, गेट पॉइंट ऑफ व्यू से not important, ठीक है। अब हम लोग इसके equivalent circuit पे आते हैं। What is that equivalent circuit of the transmission line? ठीक है, equivalent circuit of transmission line. देखो अब ये हम लोग कैसे ड्रॉ करेंगे इसका equivalent circuit, इसको देखना। जैसे अभी हम लोगों ने बोला कि transmission line मतलब टू कंडक्टिंग वायर, ठीक है, तो टू कंडक्टिंग वायर होना चाहिए, तो ये एक कंडक्टिंग वायर ले लेते हैं, ठीक है, two conducting system, two conducting wire, इस तरीके से हमने दो कंडक्टर ले लिया, ठीक है, ये दो कंडक्टर ले लिए। अब इनके बीच में आपने सोर्स या वोल्टेज अप्लाई कर दिया, ये आपने इनके बीच में एक सोर्स कनेक्ट कर दिया इस तरीके से, ये एक सोर्स कनेक्ट कर दिए। तो जैसे ही आप इसमें से सोर्स कनेक्ट करोगे, इसमें से करंट फ्लो होगा, यहाँ से करंट फ्लो होगा, ये कंडक्टर है ना, तो यहाँ से करंट फ्लो होगा, यहाँ से करंट लीव करेगा, ये एक क्लोज लूप सिस्टम बनेगा। जब भी यहाँ पे हम लोड वगैरह कनेक्ट करेंगे तो आपको यहाँ पे दिखेगा कि यहाँ से करंट जा रहा है, और जब किसी कंडक्टर से करंट फ्लो होता है तो क्या होता है बता सकते हो? जब किसी कंडक्टर से करंट फ्लो होगा तो क्या होगा? आदित्य इलेक्ट्रिकल HPCL में विशाल सर लेंगे EMT, ठीक है, विशाल सर लेंगे EMT, so don't worry about that, ठीक है। अब बताओ, जब हमारे पास एक कंडक्टर है उसमें से करंट फ्लो होगा तो what will happen? एक कंडक्टर में से करंट फ्लो होगा तो क्या होगा? मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होगा, ठीक है। तो यहां से मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होगा कुछ इस तरह से, इस डायरेक्शन में ये मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होगा, ठीक है। ये मैग्नेटिक फील्ड इसके चारों तरफ यहाँ पे जनरेट होगा, ये मैग्नेटिक फील्ड जनरेट हो रहा है, इसके सराउंडिंग में मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होगा, इसको क्लोज, ये क्लोज होगा, इस तरह से बना सकते हैं, ठीक है। तो ये आपका करंट फ्लो हो रहा है तो मैग्नेटिक फील्ड इस तरफ बाहर की तरफ आएगा, है ना, ये बाहर की तरफ ऐसा मैग्नेटिक फील्ड आएगा, ये पीछे वाला हिस्सा है और ये बाहर की तरफ आएगा, तो मैग्नेटिक फील्ड ऐसा जनरेट होगा, ठीक है। ये ऐसा जाएगा और मैग्नेटिक फील्ड ऐसा जनरेट होगा, ठीक है। अगर मैं इसको डायग्राम को थोड़ा और ठीक बनाना चाहूँ, अभी तो डायरेक्शन इंपॉर्टेंट नहीं है मैग्नेटिक फील्ड का, ठीक है। जैसे कि मैग्नेटिक फील्ड ऐसा जाएगा, ये बाहर की तरफ, ये मैग्नेटिक फील्ड हम लोगों ने जनरेट किया है ऐसा, ठीक है। तो ये मैग्नेटिक फील्ड इस डायरेक्शन में आ रहा है, ऐसा सर्कुलर लूप बनेगा और कुछ इस डायरेक्शन में मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होगा, ठीक है। तो ये समझ में आया कि जब किसी कंडक्टर से करंट फ्लो होता है तो अकॉर्डिंग टू बायो-सावर्ट्स लॉ हम लोग जानते हैं कि कंडक्टर में से अगर करंट फ्लो होगा तो उसके चारों तरफ मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होगा, और उस मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी को कैलकुलेट करने के लिए बायो-सावर्ट्स ने लॉ दिया था, ठीक है। तो ये मैग्नेटिक फील्ड जनरेट हुआ, और जब मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होगा तो मैग्नेटिक फ्लक्स जनरेट होगा when it passes through some surface. Magnetic field lines passing through any surface generates the magnetic flux या contributes the magnetic flux, ठीक है। तो यहां पे क्या होगा, जैसे ही मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होगा, when the magnetic field lines passes through any surface it generates magnetic flux. So ये मैग्नेटिक फ्लक्स जनरेट करेगा, और मैग्नेटिक फ्लक्स जो है वो नंबर ऑफ टर्न्स से जब लिंक करता है तो बनता है फ्लक्स लिंकेज। ये जो मैग्नेटिक फील्ड जनरेट हुआ ये सरफेस से पास होगा तो मैग्नेटिक फ्लक्स जनरेट करेगा। Magnetic flux passing through number of turns is called magnetic flux linkage. और जहां पे फ्लक्स लिंकेज का कॉन्सेप्ट आता है वहां पे कॉन्सेप्ट आता है इंडक्टेंस का, ठीक है। तो यहां पे हमारे पास एक पैरामीटर जो होगा वो इंडक्टर होगा, ठीक है, ये इंडक्टर क्यों आया? क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड जनरेट हुआ है और मैग्नेटिक फील्ड में हम लोग और आगे बढ़ते जाएंगे, मैग्नेटिक फील्ड में हम थोड़ा सा और आगे बढ़ते जाएंगे कि फ्लक्स जनरेट होगा, फिर फ्लक्स से फ्लक्स लिंकेज होगा और उस फ्लक्स लिंकेज के कारण वहां पे हमारे पास आ जाएगा इंडक्टर। ठीक है, तो ये इंडक्टर यहाँ पे हमारे पास आ गया और इसको हम लोग डिनोट करते हैं L से। ठीक है, वो तो बताइए। अब ये क्योंकि एक कंडक्टर है, है ना, ये कंडक्टर है, तो परफेक्ट कंडक्टर अगर नहीं होगा तो उसमें से डिसिपेशन होगा और उसकी वजह से लॉस होगा। अगर कंडक्टर का जो नेचर है या जो कंडक्टर है वो अगर परफेक्ट नहीं है, इसका मतलब उसमें कुछ लॉसेस होंगे, है ना। तो उस लॉस को रिप्रेजेंट करने के लिए हम लोग यूज करते हैं रेजिस्टर। ओमिक लॉस को रिप्रेजेंट करने के लिए या कंडक्शन लॉस को रिप्रेजेंट करने के लिए हम लोग यूज क्या करते हैं, रेजिस्टर। ठीक है, तो ये दो पैरामीटर हमारा equivalent circuit में आएगा, ये कंफर्म हो गया। ठीक है, जब भी हमारे पास टू कंडक्टिंग सिस्टम होगा तो ये दोनों सीरीज में आएंगे, क्योंकि करंट आपका यहाँ से फ्लो हो रहा है, ये जो करंट है ऐसा फ्लो होते जा रहा है और ये करंट जो है फ्लो होने की वजह से मैग्नेटिक फील्ड जनरेट हो रहा है, मैग्नेटिक फील्ड के कारण मैग्नेटिक फ्लक्स जनरेट हो रहा है, फ्लक्स के कारण फ्लक्स लिंकेज आ रहा है और फ्लक्स लिंकेज को रिप्रेजेंट करने के लिए हम लोगों ने यूज कर लिया है इंडक्टर, इंडक्टेंस। ठीक है, और क्योंकि ये कंडक्टर है तो कंडक्टर अगर परफेक्ट नहीं होगा तो लॉसेस होंगे और उस लॉस को रिप्रेजेंट करने के लिए हम लोग यूज कर लिए हैं ओमिक लॉस के लिए रेजिस्टर। ठीक है, जिसका रेजिस्टेंस है R। यहां तक समझ में आ गया। अब देखो ये दो कंडक्टर हैं, they are separated by some distance और they are separated by some medium. इनके बीच में कुछ मीडियम होगा, यहाँ पे कोई भी मीडियम हो सकता है, ये डायइलेक्ट्रिक भी हो सकता है और एयर भी हो सकता है। This two wires are separated by some distance और एयर। ठीक है, they are separated by some distance और जहां पे वो एयर फील्ड भी हो सकता है और डायइलेक्ट्रिक फील्ड भी हो सकता है। तो if it is filled by the dielectric, ठीक है, if it is filled by the dielectric and the dielectric is not perfect, if it is filled by the dielectric and the dielectric is not perfect, then there will be again some dielectric loss, and इस dielectric loss को रिप्रेजेंट करने के लिए हम लोग यूज करते हैं यहाँ पे conductance which is equal to G। ठीक है, which is equal to G। समझ में आया? देखो क्या होगा कि जब यहाँ से करंट फ्लो होगा तो ये दोनों सेपरेट है डायइलेक्ट्रिक से, और जो डायइलेक्ट्रिक है वो करंट को पास नहीं होने देगा। लेकिन अगर डायइलेक्ट्रिक परफेक्ट नहीं है, अगर डायइलेक्ट्रिक परफेक्ट नहीं है तो इसमें से कुछ करंट लीक होगा और ये लीकेज करंट इस डायइलेक्ट्रिक से फिल होने लगेगा, फुल फ्लो होने लगेगा। जो लीकेज करंट है that is starting Flowing through this dielectric, ठीक है। तो यहां से ये जो करंट है वो लीक हो गया, और क्योंकि वो करंट लीक हो गया इस वजह से वहां पे एक डायलेक्ट्रिक लॉस प्रेजेंट होगा, और उस डायलेक्ट्रिक लॉसेस वहां पे भी अगेन करंट फ्लो होने की वजह से एक लॉस जनरेट होगा, और ये जो लॉस है इसको रिप्रेजेंट करने के लिए हम लोग जी यूज कर रहे हैं, ठीक है। बताओ यहां तक समझ में आया? हाँ, ऑप्टिकल फाइबर को भी वही बोलेंगे, ठीक है। इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोड्यूस नहीं होगा, इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोड्यूस होगा बट वो अलग तरीके से हम लोग उसको रिप्रेजेंट करेंगे, यहाँ पे आप उसको शो नहीं कर पाओगे। देखो ये तीन चीजें समझ में आ गई। अब देखो चौथी चीज क्या होती है, जब भी दो कंडक्टर एक दूसरे से सेपरेटेड होते हैं, है ना, एक सर्टेन डिस्टेंस में, if the two conductors are separated by some distance and if they are having the equal and opposite charges, then it creates a capacitive system. क्या बोला मैं? दो कंडक्टर होने चाहिए, दोनों कंडक्टर एक दूसरे से पर्टिकुलर डिस्टेंस पे सेपरेट होने चाहिए, इनके बीच में डायलेक्ट्रिक भी फिल हो सकता है और एयर भी फिल हो सकता है। इन दोनों कंडक्टर में जो चार्जेस हैं वो इक्वल और ऑपोजिट पोलैरिटी के होने चाहिए, मतलब अगर ऊपर वाले में पॉजिटिव है तो नीचे वाले में निगेटिव होना चाहिए, ठीक है। अब इस चीज को यहां पे कैसे देख सकते हैं? अब यहाँ पे आप इस तरीके से देख सकते हो कि इसमें से करंट एंटर कर रहा है और इसमें से करंट लीव कर रहा है, मतलब आप ये बोल सकते हो कि ये दो कंडक्टर हैं, they are separated by some distance, और इनमें जो पोलैरिटी है वो कुछ अलग ऑपोजिट होंगी, इसीलिए करंट का डायरेक्शन ऑपोजिट है। इसमें करंट इस तरफ एंटर कर रहा है, यहां से करंट ऐसा लीव कर रहा है, तो direction of current is opposite. There are two conductors and these two conductor are separated by some medium और air, then it is forming a capacitive system. और इसीलिए इन दोनों कंडक्टर के बीच में वो कैपेसिटिव सिस्टम फॉर्म हो रहा है, इसलिए इसको भी हम लोग यहाँ पे शंट में कंसिडर करते हैं और ये हमारा एक कैपेसिटिव सिस्टम फॉर्म होता है, ठीक है। तो this is the equivalent circuit of the transmission line. कि transmission line में हमारे पास ये फोर पैरामीटर होते हैं और वो किस तरीके से आते हैं ये मैं आपको एक्सप्लेन किया यहाँ पे शॉर्ट में, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग क्या बोलेंगे कि R जो होता है वो होता है रेजिस्टेंस पर यूनिट लेंथ। हर चीज को यहाँ पे हम लोग पर यूनिट लेंथ से डिफाइन करते हैं, तो ये रेजिस्टेंस है पर यूनिट लेंथ, ठीक है, इसका यूनिट होगा ओम पर मीटर। Then यहाँ पे हमारे पास इंडक्टेंस आ जाएगा, इंडक्टेंस पर यूनिट लेंथ, ठीक है, हेनरी पर मीटर। और जी जो होगा ये कंडक्टेंस है पर यूनिट लेंथ, ठीक है, इसको हम बोलेंगे मो पर मीटर और सीमेंस पर मीटर, ठीक है, and this C is capacitance per unit length, ठीक है, and this is farad per metre, ठीक है, फैराड पर मीटर हो गया। And all these are known as, ये सभी को हम लोग क्या बोलते हैं पता है, these all are known as primary constant of transmission line, ठीक है, these all are known as primary constant of transmission line, ठीक है, सभी को हम लोग बोलते हैं primary constant of transmission line, ठीक है। तो this is known as primary constant of transmission line. So equivalent circuit है हमारे पास, transmission line is a two conducting system, और ये दो कंडक्टिंग सिस्टम को किस तरीके से इक्विवेलेंटली हम लोग पैरामीटर के टर्म में रिप्रेजेंट कर सकते हैं। So these parameters are RLGC, and remember that this G is not equal to 1 by R, ठीक है। हम लोग रेजिस्टेंस और ये कंडक्टेंस है तो एक दूसरे के ऑपोजिट होगा, तो वैसा नहीं है। आप इसके ओरिजिन को देखो, ओरिजिन क्या है, रेजिस्टेंस क्यों आया, कंडक्शन लॉस की वजह से। ये कंडक्टेंस क्यों आया, डायलेक्ट्रिक लॉस की वजह से। तो डायलेक्ट्रिक लॉस और कंडक्शन लॉस दोनों को रिलेट नहीं कर सकते ना आप। R can not be equal to 1 upon G because another R is representing a conduction loss and G is representing a dielectric loss, both are different. So यहाँ पे हम लोग डायरेक्टली उसको इक्वल नहीं बोल सकते, नहीं तो जनरली हम लोग कंडक्टेंस और 1 अपॉन are कर देते हैं, बट ये नहीं होगा, ठीक है। तो ये हमारा equivalent circuit हो गया। इस तरीके से जब भी अब आगे जब भी हम लोग transmission line पढ़ेंगे तो हम लोग डायरेक्टली इसको ड्रॉ करेंगे, या फिर अगर हमको इस फॉर्म में ड्रॉ करना होगा तो सिंपल दो वायर ऐसा दो कंडक्टर ड्रॉ करेंगे और इसके बीच में सप्लाई लगा देंगे, ठीक है। बस यही हमारा फंडा है equivalent circuit.
ठीक है, ठीक है, इसको हम लोग सीरीज इंपिडेंस बोलते हैं। इन दोनों को अगर कंबाइन करके लिखना चाहें तो हम लोग सीरीज इंपिडेंस भी बोल सकते हैं। अगर आपको मान लो बोला जाए कि सीरीज इंपिडेंस, तो ये simple R plus j omega L हो जाएगा, इन दोनों को कंबाइन करके लिखेंगे तो। और इन दोनों को कंबाइन करके लिखेंगे तो यहाँ पे हम लोग आप बोल सकते हो शंट एडमिटेंस, इसको हम लोग जनरली Y करके रिप्रेजेंट करते हैं, G plus j omega C, admittance है, डायरेक्टली ऐड हो जाएगा, है ना। और ये Z से रिप्रेजेंट करते हैं इसको, इसको Y से रिप्रेजेंट करते हैं। ठीक है, तो आज के लिए फिर इतना ही करते हैं, क्योंकि जैसा कि आप देखे थे कि टॉपिक में मैं पहले ही लिखाया था equivalent circuit of transmission line, तो आज हम लोग इतना ही पढ़ेंगे। अभी हम लोग इस मंथ स्लो चलेंगे क्योंकि जस्ट देखना चाह रहे हैं कि मई मंथ से अगर ज़्यादा लोग कनेक्ट हो पाते हैं तो हम लोग मई मंथ से कंटिन्यू करेंगे थोड़ा फुल फ्लैज में। अभी हम लोग इस मंथ थोड़ा स्लोली प्रोग्रेस करेंगे। आज equivalent circuit पढ़ेंगे, कल हम लोग transmission line equation पढ़ेंगे, फिर उसके बाद हम लोग टाइप्स ऑफ transmission line पढ़ेंगे, और फिर हम लोग नेक्स्ट मंथ से हम लोग क्वेश्चंस वगैरह सॉल्व करना चालू करेंगे और इन डेप्थ एनालिसिस में जाएंगे। ठीक है, so you can follow me on Unacademy. Unacademy में मुझे फॉलो करने के लिए आप इस प्रोफाइल आईडी पे जा सकते हो, यहाँ पे आपको मिल जाएगा 7221 पे मेरा पूरा का पूरा इनिशिएटिव, जो भी मैं नए नए क्वेश्चंस करा रहा हूँ अलग अलग सब्जेक्ट्स के, वो सारे इनिशिएटिव आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। एंड Kreatryx GATE EE, इस पे अगर आप आते हो तो आपको सारे क्लास के नोटिफिकेशंस मिल जाएंगे। And all these are the India's number 1 study channel, जहाँ पे आपको सारे फ्री इनिशिएटिव बाय अनअकैडमी देखने को मिलता है। ठीक है, so thank you for watching this video and we will meet tomorrow with the same time, है ना। मैं लिख देता हूँ यहाँ पे tomorrow at the same time, tomorrow 9:30 we will discuss the transmission line equation.
ठीक है, आज हम लोगों ने देखा कि किस तरीके से transmission line को हम लोग ड्रॉ करते हैं। अब इसी equivalent circuit से हम लोग उसके इक्वेशन निकालेंगे और उसका सॉल्यूशन निकालेंगे। तो ये कल हमारा टॉपिक होगा। ठीक है, कल का जो टॉपिक होगा वो ये होगा transmission line equation and its solution. ठीक है, जो transmission line equation आएगा एक डिफरेंशियल इक्वेशन के फॉर्म में आएगा, उसका सॉल्यूशन क्या होगा और उसको कैसे हम लोग प्लेन वेव से रिलेट करेंगे, तो ये सारी चीजें हम लोग कल देखेंगे। और फिर परसों की क्लास में हम लोग देखेंगे कि what are the types of transmission line, मतलब what is the distortionless transmission line, what is the lossless transmission line, ये हम लोग नेक्स्ट क्लास में देखेंगे। ओके, ठीक है, so thank you for watching this. Tomorrow we will meet at the same time as I told 9:30. Take care, good night.